OM Shanti Om. Hindi movie reviews. Om Shanti Om 2007 की एक भारतीय हिंदी भाषा की ROMANTIC FANTASY film है, जो Farah Khan द्वारा लिखित और निर्देशित है, Mayur Puri और Mushtaq Shiekh द्वारा सहलिखित है और RED CHILLIES ENTERTAINMENT के बैनर के तहत Gauri Khan द्वारा निर्मित है। तीन दशकों तक चली इस film में SHAH Rukh Khan ने Om Prakash Makhija का किरदार निभाया है, जो 1977 में एक गरीब junior film कलाकार थे, जिन्हें DEEPIKA Padukone द्वारा अभिनीत एक गुप्त रूप से विवाहित film अभिनेत्री Shantipriya से प्यार हो जाता है। उसका पति और एक film निर्माता Mukesh Mehra, जिसे Arjun Rampal ने निभाया है, उसे धोखा देता है और आग में उसकी हत्या कर देता है। ओम इसे देखता है और उसे बचाने की कोशिश करते समय गंभीर रूप से घायल हो जाता है, जिसके परिणामस्वरूप उसकी मौत भी हो जाती है। 2007 में अमीर सुपरस्टार ओम कपूर के रूप में पुनर्जन्म लेने के बाद वह शांति के हमशक्ल सैंडी बंसल की मदद से मुकेश से बदला लेने के लिए निकलते हैं। श्रेयस तलपड़े और किरण खेर film में भी दिखाई देते हैं और कई भारतीय film हस्तियों के कैमियो कई दृश्यों और गीतों में दिखाई देते हैं। OM SHANTI OM का शीर्षक सुभाष घई की लोकप्रिय film कर्ज के एक समान शीर्षक वाले लोकप्रिय गीत से निकला है, जो 1980 में रिलीज हुई थी, जिसमें ऋषि कपूर मुख्य नायक के रूप में थे। इस गाने के बोल जावेद अख्तर ने लिखे हैं और संगीत विशाल शेखर ने दिया है। बैकग्राउंड स्कोर संदीप चौटा ने किया। OM SHANTI OM नवंबर 2007 में दिवाली के त्योहार के अवसर पर रिलीज हुई। यह अपनी रिलीज के समय अब तक की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली हिंदी film बनने के अलावा 2007 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली हिंदी film बन गई। रिलीज होने पर इसे आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली, जिसमें इसकी कहानी, पटकथा, साउंड ट्रैक, प्रोडक्शन डिजाइन, वेशभूषा और कलाकारों के प्रदर्शन के लिए प्रशंसा की गई। पचपनवें राष्ट्रीय film पुरस्कारों में OM SHANTI OM साबू सिरिल ने सर्वश्रेष्ठ प्रोडक्शन डिजाइन का पुरस्कार जीता। तिरपनवें फिल्म फेयर पुरस्कारों में इसे सर्वश्रेष्ठ film, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता सहित प्रमुख तेरह नामांकन मिले और दो पुरस्कार जीते, सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण और सर्वश्रेष्ठ विशेष प्रभा। 1977 में सेठ की कहानी। Om Prakash Makhija एक गरीब युवक है जो भारतीय हिंदी फिल्मों में एक अतिरिक्त है और मुंबई की एक छोटी सी चौल में अपनी विधवा मां बेला मखीजा और करीबी दोस्त पप्पू मास्टर के साथ रहता है।
वह एक ग्लैमरस युवा महिला Shantipriya से प्यार करता है, जो उद्योग में एक प्रसिद्ध film अभिनेत्री है। ओम अक्सर शांति की film के पोस्टर से पहले अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हैं और उनसे मिलने की इच्छा रखते हैं। एक रात वह पप्पू के साथ अपनी एक film ड्रीमी गर्ल के प्रीमियर में घुसता है। बाद में उस रात नशे में धुत ओम पप्पू को एक भावनात्मक भाषण देता है, क्योंकि वह एक महान अभिनेता बनने का सपना देखता है। ओम और पप्पू उन फिल्मों में छोटी अभिनय भूमिकाएं निभाते हैं, जिन्हें आरसी स्टूडियो में फिल्माया जाता है, जो Mukesh Mehra के स्वामित्व वाला एक प्रमुख फिल्मांकन परिसर है, जो एक आकर्षक लेकिन अहंकारी व्यक्ति है, जो एक अमीर और प्रसिद्ध film निर्माता है। एक दिन शूटिंग के दौरान शांति एक आग में फंस जाती है, जो फिल्मांकन के दौरान नियंत्रण से बाहर हो जाती है। अपनी जान जोखिम में डालकर ओम आग में कूद जाता है और उसे बचा लेता है। शांति उसके प्रति आभारी है और दोनों दोस्त बन जाते हैं। ओम शांति से झूठ बोलता है कि वह उसे प्रभावित करने के लिए एक लोकप्रिय तमिल film अभिनेता है। यहाँ तक कि वह अपनी film के फिल्मांकन का एक कार्य भी करता है, लेकिन अंतः शांति को सच्चाई बताता है कि वह उसके लिए उसके वास्तविक लगाव को देखकर एक छोटा सा अतिरिक्त है। शांति ओम को माफ कर देती है और वे एक दूसरे के साथ एक खुशहाल शाम बिताते हैं और वह उसे एक स्नो ग्लोब उपहार में देती है। हालांकि चीजें तब बदल जाती हैं जब ओम गलती से शांति और मुकेश के बीच एक गर्म बातचीत सुन लेता है। वह यह जानकर हैरान है कि उनकी शादी को दो साल हो गए हैं, लेकिन उन्होंने इसे सार्वजनिक रूप से प्रकट नहीं किया है क्योंकि यह उनके करियर को बर्बाद कर देगा। शांति मुकेश को बताती है कि वह उसके बच्चे के साथ गर्भवती भी है, जिससे ओम का दिल टूट गया। वह शांति से पूरी तरह से बचता है। अगली रात मुकेश शांति को OM SHANTI OM नामक अपनी आगामी film के सेट पर ले जाता है और उसे बताता है कि वे इसका निर्माण रद्द कर देंगे और इसके बजाय एक भव्य विवाह समारोह करेंगे। ओम आखिरी बार शांति से मिलने के लिए सेट पर जाता है और उसका स्नो ग्लोब वापस करता है, लेकिन उसे मुकेश के साथ देखकर निराश हो जाता है। वह पास के एक फव्वारा तालाब में बर्फ के ग्लोब को छोड़ देता है और फेंक देता है।
इस बीच मुकेश शांति से कहता है कि शांति और अजन्मे बच्चे के साथ उसकी शादी उसके सफल करियर को नष्ट कर देगी। इसे रोकने के लिए वह सेट पर आग लगा देता है और उसे और अजन्मे बच्चे को मारने के लिए एक भयभीत शांति को उसमें बंद कर देता है। जैसे ही वह सेट से बाहर निकलता है, ओम शांति को आग की लपटों में देखता है और उसे बचाने का प्रयास करता है, लेकिन मुकेश के गार्ड द्वारा हमला किया जाता है, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो जाता है। उनके जाने के बाद वह सेट में प्रवेश करने में कामयाब होता है, लेकिन एक बड़े विस्फोट से उसे इमारत से बाहर फेंक दिया जाता है। ओम सड़क पर रेंगता है क्योंकि सेट जलता है, जिसमें शांति होती है। ओम यह देखकर टूट जाते हैं और अचानक प्रसिद्ध अभिनेता राजेश कपूर की कार से टकरा जाते हैं। वह उसे अपनी गर्भवती पत्नी लवली कपूर के साथ अस्पताल ले जाता है, जो प्रसव पीड़ा में है। ओम की गंभीर चोटों के परिणामस्वरूप उनकी मृत्यु हो गई, जबकि अभी भी शांति के बारे में याद किया जाता है। राजेश का सहायक नासिर अपने सर्जन से बेला और पप्पू से इस बात को गुप्त रखने के लिए कहता है। कुछ क्षण बाद राजेश और लवली को एक बच्चे का आशीर्वाद मिला और वे उसका नाम ओम कपूर रखते हैं। तीस साल बाद ओम कपूर को एक अमीर युवा व्यक्ति के रूप में दिखाया गया है, जो हिंदी फिल्मों में एक सुपरस्टार है और Om Prakash Makhija का पुनर्जन्म होने का पता चला है। वह पायरोफोबिया का अनुभव करता है और अक्सर बेला से मिलता है, जो उसे अपना बेटा मानती है और उसे अपने घर ले जाने की कोशिश करती है। एक बूढ़ा पप्पू उसे समझाने की कोशिश करता है कि वह कोई और है, लेकिन वह उस पर कोई ध्यान नहीं देती है। ओम भी उसे अनदेखा करता है और यह सोचकर चला जाता है कि वह पागल हो गई है। वह और उनके सहायक अनवर शेख बाद में ओम की फिल्मों में से एक के फिल्मांकन के लिए परित्यक्त आरसी स्टूडियो जाते हैं। ओम जगह को पहचानता है और अपने पिछले जीवन के कुछ फ्लैशबैक का अनुभव करता है। वह शांति के टूटे हुए बर्फ के ग्लोब को भी पाता है और भ्रमित और भ्रमित होता है। उस रात ओम उस भावनात्मक भाषण को याद करते हैं जो उन्होंने पप्पू को नशे की हालत में दिया था जब उन्होंने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए film फेयर पुरस्कार जीता था। जैसा कि वह दर्शकों को वही भाषण देता है, पप्पू टीवी पर अपना पुरस्कार समारोह देखता है और महसूस करता है कि उसके दोस्त का पुनर्जन्म ओम कपूर के रूप में हुआ है। इस बीच ओम की सफलता के लिए एक भव्य पार्टी रखी जाती है।
ओम को मुकेश द्वारा दौरा किए जाने पर अपना पूरा जीवन याद है, जो अब HOLLYWOOD में काम करते हैं और उनके साथ एक film बनाने की इच्छा रखते हैं। उस रात बाद में वह बेला और पप्पू को क्रॉल में खोजता है और उनके साथ भावनात्मक पुनर्मिलन करता है। तीनों मुकेश से अपना अपराध कबूल करवाकर शांति की मौत का बदला लेने की योजना बनाते हैं। अगले दिन ओम मुकेश को उसी बर्बाद आरसी स्टूडियो में OM SHANti OM की शूटिंग फिर से शुरू करने के लिए मनाने में कामयाब हो जाता है। वह शांति के हमशक्ल को खोजने के लिए कई अभिनेत्रियों का ऑडिशन लेता है, लेकिन व्यर्थ। हालांकि ओम संध्या उर्फ सैंडी से मिलता है, जो एक उदास लेकिन प्यारी लड़की है, जो शांति की एक सटीक हमशक्ल है। वह अपनी योजना का खुलासा किए बिना उसे काम पर रखता है और उसे निकाल देता है क्योंकि वह ठीक से कार्य करने में असमर्थ है। पप्पू की सलाह पर ओम सैंडी को अपनी योजना बताता है, जो उससे वादा करता है कि वह उसकी योजना के अनुसार उसकी मदद करेगी। OM SHANti OM सेट के उद्घाटन समारोह में बेला एक बूढ़ी के भेष में मुकेश को डराती है और ओम और पप्पू शांति की तस्वीर को आग लगाने की कोशिश करते हैं ताकि उसे अपने अपराध की याद दिलाई जा सके। हालांकि सेटअप काम नहीं करता है, तस्वीर अलौकिक रूप से आग से जलती है जो मुकेश को परेशान करती है और ओम और पप्पू को भ्रमित करती है। मुकेश तब और अधिक भयभीत हो जाता है जब सैंडी उसके सामने एक मेकअप रूम में शांति के रूप में दिखाई देती है। आखिरकार वह OM SHANti OM के फुटेज में शांति को देखने के बाद अमेरिका जाने का फैसला करता है, लेकिन ओम उसे कुछ दिनों तक इंतजार करने के लिए कहता है। वह OM SHANti OM के संगीत लॉन्च के दौरान मुकेश के सामने एक गीत के माध्यम से शांति के जीवन की कहानी का प्रदर्शन करता है। हालांकि मुकेश को सैंडी की असली पहचान का पता चलता है क्योंकि चोट के कारण उसके शरीर से खून बहता है। मुकेश उसका पीछा करने का प्रयास करता है, लेकिन एक गिरते झूमर से बेहोश हो जाता है। होश में आने के बाद ओम अपने अपराध पर उसका सामना करता है, लेकिन मुकेश उसे ताना देता है कि वह या उसकी डुप्लीकेट शांति उसे हत्या के लिए दोषी नहीं ठहरा सकती क्योंकि इसके लिए कोई सबूत नहीं है। तभी सैंडी घटनास्थल पर पहुंच जाता है।
वह बताती है कि सेट में आग लगने के बाद मुकेश उस जगह पर लौट आया। शांति तब भी जीवित थी, लेकिन उसने उसे झूमर के नीचे जिंदा दफन कर दिया। वह निष्कर्ष निकालती है कि शांति की लाश झूमर के नीचे पाई जाएगी, जो अदालत के लिए उसकी हत्या का सबूत होगी। मुकेश उसके रहस्योद्घाटन से इनकार करता है और उसे गोली मारने का प्रयास करता है, लेकिन ओम उस पर हमला करता है और सेट पर आग लग जाती है। वह उसे अपने पैर में गोली मारता है और उसकी हत्या करने वाला होता है, लेकिन सैंडी उसे यह कहते हुए रोक देती है कि मुकेश का मरना तय है, लेकिन उसके हाथों में नहीं। वह झूमर को देखती है जो गिरता है और मुकेश को मृत घोषित कर देता है। अगले ही पल ओम चौंक जाता है जब पप्पू और अनवर सैंडी के साथ सीन पर पहुंचते हैं। जैसे ही वह सामने वाले को देखता है, उसे पता चलता है कि जिसने शांति की हत्या का सबूत दिया था और मुकेश को मार डाला था, वह असली शांति था, यानी शांति का भूत। वह तस्वीर को आग से जलाने और मुकेश को बेहोश करने के लिए जिम्मेदार थी, जिससे उसे अपनी योजना में मदद मिली। ओम सैंडी के साथ फिर से मिलता है और शांति पर लहरें उठाता है, जो आंसू बहाता है और गायब हो जाता है, आखिरकार शांति प्राप्त कर लेता है।